Hey there and welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri. और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Laravel की मदद से किसी फाइल को कैसे स्टोरेज में अपलोड किया जाता है। तो गाइस चलिए देखते हैं कि File Upload करने के लिए हमें कौन-कौन से स्टेप्स परफॉर्म करने होंगे। तो सबसे पहले हम लोग रिसोर्सेज में जाएंगे, व्यूज़ में जाएंगे और व्यू में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक नई फाइल बना लेंगे। ठीक है, तो व्यू में एक नई फाइल बना लेते हैं और इस फाइल का मैं नाम रख देता हूँ upload dot H T M L. ठीक है, एक जस्ट नॉर्मल सी फाइल है, एक प्रोजेक्ट ये ऑलरेडी बना हुआ है, but upload dot blade dot P H P नाम की हम लोग एक फाइल बना लेते हैं। हम इसको इंडिविजुअल अलग से यहाँ यूज़ करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मैं बूटस्ट्रैप फोर का एक टेम्पलेट बना लेता हूँ, तो बी फोर। ओके, तो ये मेरा एक बूटस्ट्रैप फोर टेम्पलेट हो गया। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक फॉर्म बनाएंगे सबसे पहले। ओके, तो ये एक फॉर्म बना लिया इधर, और फॉर्म में पोस्ट मेथड से हम लोग भेजेंगे इस फॉर्म के डेटा को। और हमको क्या करना पड़ता है, यहाँ E N C type multi part form data ये लिखना पड़ता है, सो दैट हम कोई भी फाइल को यहाँ से अपलोड करवा पाए। ठीक है, अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, तो नेक्स्ट हमें यहाँ पर एक इनपुट बनाना है और एक लेबल बना लेता हूँ पहले मैं। और लेबल में मैं यहाँ लिख लेता हूँ, लेबल के लेबल से बाहर क्योंकि हमने बूटस्ट्रैप यूज़ किया है तो डिव डॉट कंटेनर ले लेते हैं हम लोग, एक कंटेनर, और इसके अंदर एक फॉर्म ग्रुप ले लेते हैं, फॉर्म ग्रुप। ओके, तो ये एक इनपुट हो गया। इनपुट टाइप लेबल में हम लोग सपोज यूजर से बोलेंगे कोई File Upload करे, तो यूजर एक File Upload करेगा और यहाँ पर हम लोग type is equal to file रख देंगे और फॉर्म कंट्रोल इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है। तो चलिए देखते हैं एक बार इसको हम लोग ओपन करते हैं। तो इस फाइल को एक्सेस करने के लिए मैं web dot P H P में जाता हूँ और यहाँ पर मैं एक राउट बना लेता हूँ हमारा, और इसका नाम रख देते हैं गेट। गेट में जैसे ही मुझे अपलोड नाम दिखे तो मैं क्या करूँगा, इस यूज़र को इधर भेज दूंगा और फंक्शन की मदद से रिडायरेक्ट कर देंगे। ठीक है, अभी फिलहाल कोई कंट्रोलर यूज़ नहीं कर रहे हैं हम लोग। Return to view and view में कौन सा पेज, अपलोड वाले पेज पर भेज देंगे। ठीक है, तो मेरा एप्लीकेशन ऑलरेडी रन हो रहा है ब्राउजर पर। मुझे सिंपली क्या करना है, इधर स्लैश में जाकर स्लैश में जाकर मुझे सिंपली यहाँ पर लिख देना है अपलोड। और जैसे रिफ्रेश करोगे आप, आ, ये फोर ज़ीरो फोर की एरर दिखा रहा है, कोई बात नहीं, हम लोग देख लेते हैं एक बार ये फोर ज़ीरो फोर की एरर क्यों है। और रिफ्रेश करता हूँ फिर से एक बार। चलिए देखते हैं इधर से कि हमारा ये सर्वर रन हो रहा है कि नहीं। P H P artisan serve फिर से लिख देता हूँ, चलिए कोई बात नहीं। ये कुछ एरर दिखा रहा है और ये एरर है, यहाँ पर एक सेमीकॉलन लगा देता हूँ, फिर से P H P artisan serve करते हैं और अब देखते हैं कि एप्लीकेशन रन हो रहा है कि नहीं। ठीक है, ओके, तो ये एप्लीकेशन हमारा यहाँ पर रन हो गया। और अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, तो नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर स्लैश अपलोड लिखेंगे। ठीक है, तो स्लैश अपलोड और देखते हैं ये कहाँ लेके जाता है हमें। ठीक है, रिफ्रेश किया और देखिए आप इस फाइल पे आ गए। ये वाला पेज खुल गया आपका जिसमें आप फाइल लिखा हुआ है, जिसमें आप यहाँ पर एंटर करेंगे। और थोड़ा सा इसको ऊपर से दूर कर देता हूँ बस। अब मुझे सिंपली यहाँ एक फाइल सिलेक्ट करनी है और मैं क्या करूँगा, उसको सबमिट करूँगा। अब फाइल सबमिट करने के लिए हम लोग जो एक मेरा पहले से कंट्रोलर बना हुआ है कॉन्टैक्ट कंट्रोलर नाम से, उस कंट्रोलर को यूज़ कर लेते हैं। आप चाहें तो एक नया कंट्रोलर भी बना सकते हैं। ये मेरा कॉन्टैक्ट कंट्रोलर है, इसको यूज़ कर लेता हूँ और इसका मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ पब्लिक, और इस फंक्शन का नाम दे देते हैं हम लोग।
अपलोड, ठीक है। अब यहाँ जहाँ अपलोड होगा वहाँ हमको क्या करना पड़ेगा, तो रिक्वेस्ट नाम का एक वेरिएबल बनाना है और हम देखेंगे कि कौन कौन सा डेटा यहाँ पर आ रहा है। तो मैं इको फ्री करके यहाँ पर करवा देता हूँ प्रिंट अंडरस्कोर आर और रिक्वेस्ट में से ऑल, ठीक है, ताकि हम लोग देख पाए कि कौन कौन सा डेटा आ रहा है। और अब इस यूआरएल पे आने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, वेब डॉट पी एच पी में एक राउट मेंटेन करना पड़ेगा। तो एक राउट बना लेते हैं हम लोग पोस्ट का, और राउट पोस्ट और स्लैश अपलोड, ठीक है। और यहाँ पर से हम उसको लेके जाएंगे कॉन्टैक्ट कंट्रोलर पे, contact controller colon colon class और फंक्शन का नाम है हमारा अपलोड, ठीक है। तो इधर हम लोगों को यूजर को पहुंचाना है जब भी वो अपलोड वाले यूआरएल पे डेटा पोस्ट करेगा यूजिंग दैट फॉर्म, ठीक है। तो ये फॉर्म है, इधर हम लोग मेंशन कर देते हैं मेथड और यहाँ पर यूआरएल मेंशन कर देते हैं, यूआरएल स्लैश अपलोड और पोस्ट मेथड है, ठीक है। बस सिंपल सा हम लोग जब यहाँ डेटा सबमिट करेंगे, ओके, डेटा सबमिट के लिए एक बटन भी चाहिए, तो डेटा सबमिट के लिए एक बटन भी बना लेते हैं, class B T N B T N primary, okay. तो वापस रिफ्रेश करते हैं, बिना बटन के तो डेटा सबमिट हो ही नहीं पाएगा। तो ये डेटा को सबमिट करने का बटन है और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अपलोड, ठीक है। सिलेक्ट करते हैं एक फाइल को और यहाँ से सपोज ये मैं एक फाइल सिलेक्ट कर लेता हूँ और अपलोड पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैंने अपलोड पे क्लिक किया, ये यहाँ पर देखिए कुछ एरर दिखा रहा है और एक्शन में ये जो पोस्ट लिखा हुआ इसको हमको हटा देना है और ये हमको एक्शन इधर से चेंज कर देना है। एक्चुअली मेथड में पोस्ट होगा और एक्शन में क्या होगा, उस यूआरएल का नाम होगा। ये छोटी सी एक मिस्टेक हो गई थी तो इसको सही कर लिया। रिफ्रेश करते हैं और अब देखिए एक फाइल सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से ये फाइल सिलेक्ट की, अपलोड पे क्लिक किया, ठीक है। तो अपलोड पे क्लिक करने पे पेज एक्सपायर दिखाता है, तो उसका सॉल्यूशन क्या है, at the rate C S R F token, ठीक है। तो C S R F token यहाँ लगा दिया। बैक करते हैं, फिर से रिफ्रेश करते हैं, फिर से हम लोग एक सिलेक्ट करते हैं फाइल और अपलोड पे क्लिक करते हैं फाइनली, ठीक है। तो अब देखिए ये एक टोकन दिखा रहा है और फाइल का नाम नहीं आ रहा है। फाइल का नाम नहीं आने का रीजन क्या है गाइस, बिकॉज आपने कोई नाम नहीं दिया था। ये वो सारी चीजें हैं जो आपको इन फ्यूचर एरर्स दिखाएगी, जो मैं आपको यहाँ पर कर करके दिखा रहा हूँ। और अब इसको हमने एक नाम भी दे दिया, ठीक है। और अब अपलोड पे क्लिक करते हैं और अब फाइनली हमारी फाइल चली जानी चाहिए। अपलोड पे क्लिक किया, ठीक है। तो देखिए ये फाइल आ गई, इमेजेस के अंदर पूरा फाइल का डेटा आ चुका है, टेम्पररी पाथ आ चुका है, सब चीजें यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस फाइल को अपलोड करेंगे यूजिंग दिस कंट्रोलर, ठीक है। तो अपलोड करने का तरीका बहुत सिंपल सा है गाइस। पहले बहुत ये थोड़ा सा हार्ड हुआ करता था, बट अब Laravel 8 ने इसको बहुत सिंपल बना दिया। आपको जाना है रिक्वेस्ट वेरिएबल में, रिक्वेस्ट वेरिएबल में फाइल नाम के फंक्शन को एक्सेस करना है और उसमें उस फाइल नाम के फंक्शन की की पास करनी है, ठीक है। की का नाम हो गया इमेजेस या की का नाम हो गया इमेज। फिर आपको यहाँ पर जाना है और फंक्शन यूज करना है स्टोर, और स्टोर में आपको क्या करना है, एक फोल्डर का नाम दे देना है। जैसे मैंने नाम दे दिया अपलोड्स नाम का एक फोल्डर, बस इतना सा आपको करना है। और मैं यहाँ पर कर देता हूँ इको।
ठीक है। बस ये क्या करेगा, ये पूरा पूरा जो आप ये पूरे लाइन का जो कोड देख रहे हो ना, वो उस फाइल को अपलोड कर देगा अपलोड्स वाले फोल्डर में। और ये अपलोड्स वाला फोल्डर कहाँ होगा, तो स्टोरेज, स्टोरेज के अंदर आप यहाँ पर जाएंगे तो स्टोरेज के अंदर आपको ऐप दिखेगा और ऐप में आपको एक अपलोड्स का फोल्डर दिखेगा अभी। तो चलिए देखते हैं, एक बार मैं इधर रिफ्रेश करता हूँ, फॉर्म रीसबमिट होगा। देखिए अपलोड्स वाले फोल्डर में वो जो पीएनजी इमेज थी ना, वो इस नाम से ऑटोमेटिकली सबमिट हो गई। तो नाम भी Laravel यूनिक बना देता है, क्योंकि Laravel को पता है, Laravel डेवलपर्स को पता है कि हो सकता है one dot J P G, one dot J P G, one dot J P G नाम की पांच फाइल आप अपलोड, अपलोड कर दो, तो इन दैट केस कंफ्लिक्ट तो कर सकता है। तो कंफ्लिक्ट ना करे इसलिए वो क्या करता है, नाम अपने आप बना देता है उस एक्सटेंशन के साथ, ठीक है। अब चलते हैं, देखिए यहाँ पर स्टोरेज, स्टोरेज में ऐप, ऐप में पब्लिक, सॉरी अपलोड्स, और अपलोड्स में ये वो इमेज जो मैंने अभी जस्ट अपलोड की थी। अब क्या होगा इसकी, मुझे नाम अपना खुद का कोई रखना हो, मैं नहीं चाहता कि नाम जो Laravel अपने आप बना रहा है वो रखे, तो इसके लिए भी बहुत सिंपल सा आप एक काम कर सकते हो। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ file name is equals to, और मैं अपना एक नाम बनाता हूँ इधर। तो नाम बनाने के लिए मैं टाइम स्टैम्प यूज़ करूँगा, ये मैंने एक टाइम स्टैम्प यूज़ किया। यहाँ पर मैं इसको कॉन्कैटिनेट करवा देता हूँ डब्ल्यू एस के साथ, ठीक है। WsCube Tech की इमेज जा रही है तो डब्ल्यू एस क्यूब के साथ मैंने एक कॉन्कैटिनेशन करवाया, ठीक है। फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं यहाँ पर WsCube Tech के साथ यहाँ लास्ट में डॉट आपको जरूर लगाना है, ठीक है, बिकॉज ये फाइल नेम में आप जो डॉट देख रहे हो ना, डॉट पी एन जी, वो डॉट आपने लगा दिया बस। अब आप क्या करोगे, अब आप यहाँ से फाइल में ये पूरा कोड यहाँ तक का कॉपी कर लो बस। फिर Laravel आपको एक फंक्शन देता है गेट क्लाइंट ओरिजिनल एक्सटेंशन नाम से, ठीक है। गेट क्लाइंट ओरिजिनल एक्सटेंशन मतलब ये जो इमेज अपलोड हुई है उसका ओरिजिनल एक्सटेंशन जो भी है वो निकाल कर मुझे दे दो। और ये डॉट तो यहाँ लगा हुआ है ही, और ये एक यूनिक नेम मैंने आगे बना दिया टाइम फंक्शन की मदद से। टाइम फंक्शन क्या करता है, हर सेकंड एक नया टाइम स्टैम्प बनाकर देता है, ठीक है। तो हर सेकंड जब इमेज अपलोड होगी तो एक नया टाइम स्टैम्प मिलेगा, उसके साथ डब्ल्यू एस कॉन्कैटिनेट हो जाएगा, और ये आप डॉट तो देख ही सकते हैं, ठीक है। और बाद में पूरा नाम आ जाएगा। तो अब नाम मेरा खुद का बन गया इधर इस फाइल का, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ अपना खुद का बनाया हुआ नाम कैसा दिखता है। और यहाँ पर फाइल को डाई कर देते हैं, इको करवाने के बाद रिफ्रेश करते हैं, देखिए ये नाम बन रहा है। जितनी बार आप रिफ्रेश करोगे ना उतनी बार नया नाम बनेगा इधर, ठीक है, बिकॉज टाइम फंक्शन लगा हुआ है। और ये डॉट कॉन्कैटिनेट होके पीएनजी आ गया इधर। बस अब हमें क्या करना है, अब हमें फंक्शन थोड़ा सा चेंज करना है और यहाँ लिखना है स्टोर एज पब्लिक वाले फोल्डर में स्टोर करना है, लेकिन नाम क्या रखना है जो मैं बता रहा हूँ वो नाम क्या रखना है, फाइल नेम रखना है, ठीक है। रिफ्रेश करते हैं तो देखिए पहले फाइल नेम क्या बन रहा था, जो Laravel का डिफाइंड था। अब फाइल नेम क्या बन रहा है गाइस, जो आपने यहाँ पर डिफाइन किया है या आपने जो डिसाइड किया वो फाइल नेम बन रहा है। अब देखिए कुछ लोग इसको कुछ इस तरीके से भी करते हैं कि यहाँ पर स्टोरेज वाले फोल्डर में, ऐप वाले फोल्डर में सीधा अपलोड्स फोल्डर नहीं बनाते, तो वो कहाँ बनाते हैं, तो वो बनाते हैं पब्लिक वाले फोल्डर के अंदर, मतलब स्टोरेज, स्टोरेज में ऐप, ऐप में पब्लिक, पब्लिक में अपलोड्स का फोल्डर बनाते हैं, ठीक है। जैसे आपने अभी ऑलरेडी बना हुआ देखा, फिर से दिखाता हूँ, स्टोरेज, ऐप, पब्लिक और इसके अंदर बनाते हैं। तो अगर आपको इसमें भी बनाना है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर लिख दीजिए सिर्फ पब्लिक स्लैश, बिकॉज स्टोर और स्टोर एज।
आपको स्टोरेज के अंदर ऐप तक लाके छोड़ देगा, उसके आगे आपको कहाँ जाना है वो आपको इधर बता देना है, एंड दैट्स इट। इस बार रिफ्रेश करोगे, पब्लिक अपलोड और उसके अंदर ये इमेज चली गई। देखे जरा, स्टोरेज ऐप पब्लिक और अपलोड, अपलोड में इमेज आ गई, ठीक है। यही इमेज था सिक्स, फाइव टू नाइन सेवन, ठीक है, फाइव टू सेवन नाइन, ये देखिए five two seven nine W S P N G. So guys बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है बस। अब क्या करना है, अगर आपको इस इमेज को कहीं दिखाना है फर्दर या कहीं डेटाबेस में स्टोर करना है तो फाइल का नेम आपके पास आ चुका है, आप इसको डेटाबेस में स्टोर कर दीजिए, ये आपके पास पाथ आ चुका है बस। और अब इस पाथ की मदद से आप जहां भी चाहें इसको इमेज को दिखा सकते हैं। तो नेक्स्ट एक वीडियो में हम लोग एक पूरा मॉड्यूल रखेंगे जहां पर हम लोग इमेज अपलोड करेंगे, डेटाबेस में स्टोर करेंगे। अपलोडेशन आपने समझ ही लिया, लेकिन फिर भी अपलोड करके डेटाबेस में स्टोर करके वापस व्यू पेज पर भी देखेंगे। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जब भी आप एक अच्छी बड़ी वेबसाइट बनाते हैं, क्योंकि हर वेबसाइट में आपको फाइल अपलोडेशन करना पड़ता है, चाहे आप किसी का रिज्यूम ले रहे हो, चाहे आप कोई इमेजेस अपलोड कर रहे हो, या फिर चाहे आप कोई भी अदर File Upload कर रहे हो। That's it for this video, thank you so much for watching.